हरियों मैं स्वाती वीरा काप्रे प्रभादेवी दादर में मुंबई की रहने वाली हूँ मैं एक हाई स्कूल में साइन्स और गणित सिखाने वाले शिक्षिका थी लेकिन अभी मैंने वो जौब छोड़कर ट्रांसलेशन की में सेवा करती हूं अपनी इसी संस्था में मैं बापु परिवार में सन 2000 साल में आई जब हम बापु परिवार में आये तब हम थोड़े मेरी एक बहुत बहुत बिमारी थी इसके करण हम बहुत परिशान थे उसके पहले यह हुआ था कि 1907 डिसंबर में जब मैं साथ मेने के प्रेगनन थी उसमें मुझे पेट में बहुत दर्द होता था और समझ नहीं पा रहे थे इसका कारण क्या है जब मैं नानावटी होस्पिटल में अडमिट हुई तो सोनोग्राफी करके मुझे यह बताया गया कि आपके गाल ब्लैडर में कुछ स्टोन्स है जिनका अभी कोई इलाज नहीं होगा लेकिन आपका बच्चा हो जाने के बाद में एक मेने बाद आप आईए और उस वक्त ह हम इसका इलाज करेंगी फरवरी दो 1908 में मुझे बेटी पैदा हुई जो बहुत ही कमजोर थी उसका वज़न जो है वह बहुत कम था क्योंकि मुझे जौन्डिस बताया गया था और उस वज़ए से मेरी दवाईयां और खाने-पिने में बहुत ही सक्थ परहेज था मार्च में जब हम भाटिया हॉस्पिटल में एडमिट हुए कि अब हमें गाल ब्लैडर के स्टोन्स या गाल ब्लैडर निकाल देना है उस वक्त हमें पता नहीं था कि इतना बड़ा संकट हमारे सामने हमारे दर्वाजे पर आकर खड़ा है जब एंडस्कोपी के लिए डॉक्टर ने शुरू किया एंडस्कोपी करने के बाद हमें बताया गया कि गाल ब्लैडर का जो समस्या है वो अलग है लेकिन आपका जो लीवर है वो 90 प्रतिशत से ज्यादा खराब हो चुका है और आपकी जो सीबीडी से कॉमन बाइल डक्स जो है वो पूरी तरह से ब्लॉक हो गई है और उसमें से बाइल यानि पित्त जो है वो बाहर नहीं निकल पा रहा है और उसकी वज़े से अंदर ही अंदर उसके पथर होते जा रहे और उसी के वज़े से मुझे जॉन डेस और बिली रूबीन विए बहुत उचे स्तर पर प सब्सक्राइब होती जब हम होस्पिटल से बाहर निकले तो डिस्चार्ज कार्ट के साथ साथ हमें डॉक्टर ने यहीं बताया कि आपकी बिमारी का केवल एक ही इलाज है कि आपको लीवर प्लत्यार उपन यानि ट्रांस्प्लांटेशन करना पड़ेगा और यह दिल्ली मे होता है मुंबई में अभी नहीं होता है यह में बात आपको बता रही है 2002 साल की जिसके पहले हम थोड़ा आयुरुवेदी खवयमेपेथी इलाज करवा चुके थे और हम बहुत निराश होकर और नाराज होकर हम अपने घर वापस आए मुझे अपने आप से में बार बार प पती को यह बताया गया था कि छे महने से डेड़ साल या दो साल तक इनकी जिंदगी है और अगर आप ट्रांस्प्राइं नहीं कराते हैं तो हम कुछ नहीं कह सकते रांस्प्राइं का खर्चा भी उनने बताया जो बहुत ही हमारी पहुँच से बाहर था जब हम घर आये तो इतने उदास निराश ऐसे थे कि बच्ची को देखकर में कभी को भी खुश होती थी लेकिन तुरंट उदास भी हो जाती थी कि मैं इसके साथ कितना समय गुजार पाऊंगी कितने साल गुजार होगी और मैंने धीरे धीर अपनी बच्ची को भी लेना कम कर गया था ऐसा और बाइल पतला होने में मदद मिले और उसके पत्थर ना बने लेकिन उसके साइड इफेक्स भी दीरे दीखने लग गये थे कि मुझे जरावी कहीं छोटी सी भी चोट लगती थी तो खून इस तरह बैता था कि उसका तालाब जैसा बन जाता था रात के समय मुझे दिखा हो गई कभी कभी कितनी बार में किसी का सहारा लेती हर बार मुझे दीवार पकर कर चलना पड़ता था और कभी-कभी उस दोरान में गिर जाती और अगर उस गिरने में कहीं चोट लग गई तो खून की धाराएं बैने लगती थी हम देरे देरे निराश होने लगे थी किया मेरे साशुराल के परिवार में और मेरे परिवार में भी हम दर्दा संपरदाय को जेश्ठ सञ्था संत संत्र अवारा बारा सटरान कर उनके अनहों वहां भी गई और मेरे पती और हमारा परिवार वहां गया वहां भी उन्होंने बताया कि आप धियाज रखी कुछ न कुछ आपको इसका उपाई जरूर मिलेगा वहां से ही मुझे एक जेष्ठ गुरुबंदू आगाशे काका जिने कहा कहते हैं सब अर्विंद आगाशे उन्होंने बताया मेरे पती को कि तुम मुंबई में रहते हो तो मुंबई में दादर में ही एक सिंधु दुर्ग होटर है वहां कहीं डॉक्टर अनिरुद्द जोश ही हैं तो मुझे ऐसा लगता है कि तुम उनके पास जाओ और तुमारी इस बीमारी का तुमारी समस्या का निदान उनके पास जरूर होगा तब हम गुरेगां में रहते थे तो हम अपना इलाज करते रहें बोरीवली में मेरे पती की एक बहन है डॉक्टर संध्या पंडित उनके पास हम गए और वहां उनको पताया कि हमें ऐसा पता लगा है लेकिन हम उनको ढूंड नहीं पाए डॉक्टर रिर्द जोशी कहां पर है हमें ढूंड नहीं पाए तो उसने कहा कि मैं जानती हूं मैं तुमें एक पता देती हूं एक फोन नमबर देती हूं तुम वहां उनसे बात करो, मेरी एक मौसेरी बहन है, जो उस समय बापू परिवार में ही थी, तो आप उनसे बात कीजिए, उन्होंने हमें जो नंबर दिया वो था सुश्मा वीरा सरनाइक का, सुश्मा वीरा सरनाइक को मेरे पती ने जो फोन किया, तो उन्होंने हमें गोरेगाओं में भाई के घर पर बुलाया जहां पर उस दिन पादु का फुज़त है मेरे पती वहां गए और वहां पे जब उन्होंने अपना ये सारा बताया उन्हें तो सुश्मा वीरा और संतोष सामंत इन्होंने हमें दत्तगलिनिक कहां पर है इसका अच्छे से पूरा पता दिया है और उसी वक्त हमें बताया कि आप वहां पे जाईए और डॉक्टर सुचित वैद्दे वहां पे हैं सुचित दादा जिनको कहते हैं उनसे आप मिलिये मैं और मेरे पती हम दोनों अपने पूरे रिपोर्ट्स लेकर वहां गए सुचित दादा के पास जाते ही सबसे पहला अगला शुक्रवार या ऐसा एक दिन बताया कि आप उस दिन फिर से आईए अगले शुक्रवार फिर गए तो दादा ने बताया कि आपके रिपोर्ट्स सब देखे हैं बापो ने और आप यही बताया है कि आपको दो-तीन मैंने आपको थोड़ा रुकना पड़ेगा शायद जादा सामय भी रुकना पड़े लेकिन आप यहां एक बार आए हैं अभी आपको चिंता करने की जोरत नहीं है आप बिल्कुल सारी चिंता वाकू पर छोड़ दीजिए और आप हनुमान चालीसा राम रक्षा इसका जितना ज्यादा से ज्यादा पठन हो कर सकें उतना कीजिए और एक पूजा उन्होंने करने को कही जो हमने उस वक्त सुधार बहुत कम और बिगाड़ ही जादा था जब भी रिपोर्ट लेके दादा के पास जाते हम सोचते अभी दादा कुछ दवाई देंगे लेकिन दादा ने एक मुझे शक्ति के लिए गोलिया कुछ दी लेकिन साफ तोर पर बता दिया था कि यह आपकी बिमारी का इला पर देखें उन से जाके मिलिये हमने यह सब करना जारी रखा मैं मन में थोड़ा नारास कभी-कभी हो जाती थी कि क्या होगा मेरा क्या आगे क्या लिखा है मेरे वाविश्र में दादा से पूछती थी कितनी बार दादा कभी भी बिना गुसा किये बिलकुल शांती से हमेश रहा जाकता था लेकिन फेरी मन में बार बार आता था कि क्या होगा है एक बार ऐसे ही जो मेरे रिपोर्ट अथर बेज क है वहाँ यूके से किसी tap का मेल आया जिसमें ओन्होंने लिखा है कि लिखा था कि हमारे एक टीम के डॉक्टर जुई के डॉर्विंदर सिंग वहां अ है तो मुझे लगता है कि आप उनको एक बार जाकी मिलिए हम तुरंथ यह मेल लेकि दादा के पास फिर से दादा ऐसा ऐसा आया है मेल हम दिल्ली जाएं दादा ने बोला नहीं आप दो-तीन मैने रुकिए अभी आप यह उपासना जो आपको बताई है यह करते रहिए अभी तुरंथ जाई है मत और मेरी सच में उस वक्त जाने जैसे स्थिती भी नहीं थी तो हम रुके और उन्हीं दो-तीन मैने के दवरान उन्हीं टीन मैना खतम होते होते डॉक्टर स्वायन का हमें मेल आया आप खाले रिपोर्ट बेजी ऐसा दादा ने बताया था डॉक्टर स् चोटी बात तब समझ में नहीं आता था कि दादा बहुत बीजी हैं दूसरे भी पेशेंट्स हैं लेकिन हम बार बार अपनी छोटी मोटी समस्य लेकिन पहुंच जाते थे लेकिन दादा हमेशा बिलकुल हसते हुए हमें सब हमारा निदान करते थे हाँ अब आप जाईए पास और वह क्या कहते हैं बताई आके जब हम डॉक्टर के पास मिलने गए तो वह डॉक्टर ने हमसे करीब तीन घंडे तक बात की सारे शुरू से लेकि हिस्ट्री पूरी पूछ के और ट्रांस्प्लांट क्यों जरूरी है ट्रांस्प्लांट के से आपकी जिंदिगी में क्वालिटी ओफ लाइफ कैसे आएगी लेकिन उसके साथ साथ ये भी धोके हैं पूरा उसने बिल्कुल एक पारदर्शी तरीके से हमें सारे बातों से आउगत कराया डॉक्टर को देखके हमें बहुत संतोश मिला क्योंकि वह डॉक्टर जो थे वह बहुत उत्साहा से भी बहुत बहुत पॉजिटिव बहुत और उनको देखके मुझे पता नहीं कि मन में ऐसा लगा कि यह डॉक्टर सहीज है सही है मेरे लिए शायद दबापु ने ही इने शायद भेजा है मेरे लिए जब हम उनसे मिलना हमारा हो गया तो हम वापस दादा के पास आए कि दादा हो ऐसे से रहे हैं और उनहें हमें दो तरीके बताया है क्यार और लाइव डोन एसे तो हम आगे क्या करें डाधा ने बताया कि अब हमारे मन में पहले से हिः तावसित रौत यहीं आपके treatment करेंगे और आप यह डॉक्टर आपको जो जो कहे वो आप आंख मून के कीजिए कोई परेशानी हो आके हमसे बात कीजिए लेकिन यह डॉक्टर का पूरा कहना मानिए उस हिसाब से फिर हमने अपने रिष्टेदारों से घर पे सबसे बात की और लाइफ डोनर के बारे में मैंने जब अपने घर पे बताया तो बापू क अपना लीवर देंगे तुम कोई चलता मत करो तुम अपनी बस पॉजिटिविटी बनाया रखो और अपनी जो जीने की चाह है उसको कभी कम मत होने दो उसे बढ़ाते रहो बाकि सद्गूरू सब ठीक करेंगे हमने डॉक्टर सॉयन से बात की और सप्टेमबर 2001 में हम आप समझ में आ गया कि एक बहुत ही हाइली स्किल पूरी टीम है सारा उन्होंने हमें समझाया तरीका कैसे होता है डे 4 डे 3 डे 2 डे 1 पूरा प्रोटकॉल उनने बताया हमारे सारे टेस्ट किये गए सारे टेस्ट के दौरान यह पता चला कि मेरे भी अधर और और अर्गंस के सार टेस्ट हुए उसमें यह पता चला कि भाई का जो लीवर है वो डोनर के रूप में एकदम ठीक है जब यह सब तय हो गया उसके बाद हम वापस मुंबई आए दादा को फिर हम अपना दादा के पास दादा ऐसा ऐसा हुआ यह हुआ तो दादा ने बोला कि बिलकुल डॉक् देखा ने लुए तो वैसे दादा ने हमें एक दिन बुलाया मैं अपने बच्चों को लेकर दादा के पहां गई तर दादा ने बढ़ा के मिर भी मारी है लेकिन मैं चाहती हूं के मेरे भाई में的话 भी बांका नहाओ उसे कुच नहों चाहा और कहा तुम दोनों छे मेहने के अंदर उनके मराठी शब्द से थे कि खडखड़ित बरेवाल पूरी तरह से तुम ठीक हो जाओगे स्वस्त हो जाओगे यह सुनते ही मेरी जो भी रही चिंताएं जो भी थोड़ी बहुत बची थी वो भी पूरी तरह से दूर हो गई और हम पूरी तरह से पॉजिटिव होगर हम ऑपरेशन के लिए तैयार होगे अब ऑपरेशन के लिए जो खर्श था वो भी काफी था हमारे हिसाफ से उसपक्त बहुत ज्यादा था करीब 25 लाग क्या असपास खर्श था और चिंता यह भी थी कि यह खर्श जो है मेरे पती जिस र शे लाग तक का जो है वो खर्श बैंक की तरफ से रिएंबरस्मेंट होता है तो मेरे इस केस में गवर्नर लेवल या डीजी लेवल तक की उनकी मीटिंग हुई जिसमें यह तैय होना था कि यह ओपरेशन का खर्शा रिएंबरस्मेंट होगा या नहीं चिंता ऐसी नहीं थी लेकिन थोड़ा उतकंठा थी कि क्या आज डिसिजन होगा और उस दिन मुझे ऐसा अनुभव आया कि बापू हमारे आसपास नहीं है और शाम को उस वक्त मोबाइल फोन नहीं थे शाम को मेरे पती का हम फोन की पास ही बैठते कि कब फोन की घंटी कि बाउने साथ साथ बज़े मेरे पती का फोन आया कि बैंक की तरफ से जो है ये रियंबर्समेंट का मंजूर हो गया है इतने खुशी हुई मुझे समझ में नहीं आया कि कैसे 25 लाख और ये सच में इतिहास है ये एक तरह से ये मेरी पहली केस है कि जहां जहां जब सद्ग सब्सक्राइब करने लगें मेरा भाई जो है उस वक्त इंदौर में था वो दिल्ली पहुंचा हम यहां से 31 दिसंबर मुझे याद है सब तरफ लाइटिंग और पार्टियां और ऐसे चल रही थे और हम दिल्ली की तरफ हम जा रहे है थे दिल्ली में पहुंचे वहां पर भ मेरे सद्विरू के अशिर्वाद से आई हूं मेरे परिवार के लोगों का मेरे सारे बड़े लोगों का अशिर्वाद है और मुझे यहां से ठीक हो Bundeswehr आप मुझे अब यह वीमारी नहीं रहना है मैं एक तारीक को एक जनवरी जो नया दिन था साल का उसी दिन में गंगाराम हॉस्पिटल में अड्मिट हुई सारे उनके प्रोटकॉल के अनुसार सारे पूरे हुए और पांच तारीक को मनीश को ऑपरेशन थेटर में ले जाया गया और 6 तारिक को मुझे ऑपरेशन थेटर में ले जाया गया ऑपरेशन थेटर में जाते वक्त मैं यही सोच रही थी कि मनीश का भी ऑपरेशन बहुत अच्छा होगा मेरा भी होगा और मेरी अभी तक की सारी जो परेशानिया हैं दुख हैं जो चिंताएं हैं जो मुझे यह खुजलियां होती हैं बार-बार मेरा जो खराब हो चुका लिवर है वो निकाल के डॉक्टर महाँ पर जो अच्छा लगाने वाले हैं आधा लिवर वो मेरे शरीर में अच्छे से अपने आपको एड़्जस करेगा और फिर से पहले जैसी थी चार साल पहले वैसी में फिर से हो जैंगी यही नुई हैं और सदगुरू डॉक्टर के हाथों में वो शक्ती दे रहे हैं और वो मेरा ऐपरिशन कर रहे हैं बस यहीं मै एक सोचके और मैंने अपनी वोधी लगाई शंस्तिक और और फिर दीरे मैं बेहोश होगी बाद में मुझे कुछ याद नहीं जब मुझे ऑपरेशन के बाद लगभग तीसरे दिन यह उपरेशन अल्मॉस्ट गंटे तक चला था उसके बाद जब मुझे होश आया तब होश आने के थोड़ा पहले मुझे याद है कि मैं होश आने के पहले मुझे स्वपन या भास या ऐसे कुछ हो रहा था और मैं देख रही थी कि दो व्यक्ति मेरी और चले आ रहे हैं उसमें से एक एकदम ऐसा बलिष्ठ मुचा पूरा और दूसरे थोड़े व्रुद्ध व्यक्ति जो हाथ में उनके लाठी है और वो टेकते टेकते सा आ रहे और मैं ऐसे आख अपनी मीच के ऐसा देखना चाहरी थी कौन है दोनों लेक बापू है और उन्होंने नाना का हाथ पकड़ रखा है और नाना महराज और बापू दोनों मेरी तरफ आ रहे हैं और बापू मेरी तरफ देखके मुस्कुरा रहे हैं और मुझे वही यादा है जब मुझे सबसे पहली बार साही निवास में जब बापू का दर्शन हुआ एक वातसल मूर्ति के आँख में होता है वो बाव मुझे तब जो दिखाता जिसके पहले में केवल डया वाली नजरें देखती थी कि अरे इनके साथ क्या हो गया यह कैसी थी कैसी हो गई उस नजरों के बाद जो मैंने बापू के आखों में जो वो बाव देखे थे वही कुछ मुझे सब் dessert कि मैं मैंच बताया जोए कि जो चैसे में आपको कई आपको क्या हु रहा है और हुच मैं आपको पुछ होगाshots तो डॉक्टर ने कहा कि हाँ आपका ऑपरेशन एकदम ठीक हो गया और एकदम 100% सक्सेस्फुल हो गया कॉंग्रेशन तो मुझे समझ में राते कि कॉंग्रेशन मुझे क्यों है कि इसका मैं तो सिर्फ वहां एक लेटी रहती थी बाकि सब मेरे करने वाले तो सब मुंबई में हैं डॉक्टर है मेरा भाई है या मेरे सद्गुरू है पर मैं फिर भी दॉक्टर को बोला थैंक यू मैंने शायद वह थैंक्यू सिफ डॉक्टर को नहीं सब को बोला है मन में दीरे दीरे जब हम आइसीओ में ही हम थे हम एक दुसरे मिल नहीं पाते थे मनीश और में डॉक्टर ने मना किया था भी नहीं मिल पाऊगे और हम फोन पे वहां इंटरकॉम से बात करते थे और आपको लगबक 40 यूनिट से ज्यादा प्लेटलेट्स प्लाज्मा और ब्लड की जुरत होगी तब हम मुंबई से तो हम ज्यादा लेके जाने का सवाल नहीं था लोगों को पर वहां पे मेरे पती ने अपने बैंक में एक नोटिस लगा दिया था कि ऐसा ऐसा ओपरेशन है और ऐसे खून की प्लेटलेट्स प्लाज्मा की जुरूरत है तो हमें आश्चर यह हुआ कि एक तारीक से ही लोगों की वहां लाइन लगना शुरू हो गई थी ब्लड देने के लिए और वह प्रोसीजर भी उस वक्त जो ब्लड देने वाले थे जो नॉर्मल ब्लड डोनेश यह प्रक्रिया उनके लिए नहीं थी एक दो लोगों को उसमें चक्कर भी आये हमने सुना लेकिन लोगों का आना रुका नहीं लोग आते थे ब्लड देके चले जाते थे और उसमें से कुछ-कुछ लोग तो ऐसी बी थे जिनको मेरे पती नहीं जाते थे और वह मेरे पती जब उनसे कुछ कहते थे कि थैंक्स या ऐसा कुछ तो वह कहते थे आप हमें थैंक्स मत बोलिए वहां इतना अच्छा काम हो रहा है हम चाहते हैं उसमें हमारा भी कुछ सहयोगों तो उन लोगो मैंने ना कभी पहले देखा ऑपरेशन के ना कभी बाद में आता है वो जैसे ए आके हमारे लिए इतना बड़ा काम करके गया है यह सब करने वाला जो है वो मुझे नाम लेने की जूरत नहीं है तो यह ऑपरेशन के बाद जब हम घर आये उसके बाद दो कमरों में मैं और मनिश ऐसा रहे इंफेक्शन ना हो इसलिए बहुत ज्यादा हाइजिन हमें पालन शाम क्योंकि डॉक्त ने का था कि खाना बनाने वाला भी आसा को घरका वक्ति हो नाकून कटे हो बाल नहीं गिरे तुबाल पर रुमाल बानना है खाना बनाने से पहले हाध धोना साबून से और स्टरलाइस करना है सब कुछ आपके जो सारे जो भी चीज़ां आप छुएं या यह सब बिल्कुल sterilize करके डिटॉल में धोके ऐसी ही आपको यूज करने हैं रोज के कपड़े भी हमको इस्तरी करके आयन करके ही पहनने हैं उसकी बिना नहीं पहनने हैं धूप में सुखा के आयन करके तो इतनी उन लोग ने हमें हमारी केर ली है रिष्टेदारों ने या हमारे जो मित्र परिवार थे उन्होंने और मैं वहां के आयने में अपने आपको देखती थी ऐसे लग रहा था जैसे कि कणकण से वजन बढ़ना या जो है जो मैं एकदम पैंतालेस किलो की ऐसे क्रश का ऐसी हो गई थी पूरी स्किन मेरी जो थोड़ी डाक साइड पर काल हो गई थी वो धीरे धीरे जिसे खिलने लगी मतलब मुझे यह लग रहा था कि हाँ यह लीवर को मेरे बॉड़ी ने एडॉप्ट कर लिया है और वो मेरे लिए काम कर रहा है और डॉक्टर भी जो रिपोर्ट्स आते थे वो हमें जब हम हपते में दो बार महां ड्रेसिंग के लिए जाते थे तो हमें बताते थे कि आपके रिपोर्ट्स अच्छे आ रहे हैं बिली रूबीन कम हो रहा है बाकी जो चीज़े जैसी चाहिए नॉर्मल रेंज में आ रही हैं और वह भी बड़े खुशत है हमारी प्रगति से और हमें ऐसा लगता था जैसे हम अच्छे म मत करो उसका पेट खराब होगा तो मैं देख लूँगा तुमें इसको 60 ग्राम इतना प्रोटीन शाहिए तो तुम चार अंडे का आमलेट दो ऐसा करो वैसा करो मेरे पती से कहते थे कि मिलिन वहां पे डबा वर बदाम रखना और इसको जब मन हो तब खाओ मतलब आपको व प्रोटीन की चीचे खाओ क्या मन है क्या मंगाएं आपके लिए ऐसी मिल्लब रॉयल ट्रीटमेंट जैसा हो रहा था और सारा वातावरण ऐसा था कि हमें कोई टेंशन ही नहीं था ऐसा लगा था जैसे हम पिकनिक मना यां यहां हैं तो यह सब वातावरण क्रियेट हुआ ह हम जो लोग मिले वहां पे जो हमारे इतनी परवा कर दे connection कि हमकुछ दॉस चिंटा करने की ज्वरुत नहीं ती है और देरेग मुझे लगने लगा था कि यह कोई चमतकार नहीं है यह उनका अधिकार है वह ऐसा कर सकता है जब उनके भक्त को कोई तकलीफ हो तो उस तकलीफ को दूर करने के लिए वह किसी भी हद तक जाते हैं और भक्त को वह भी खुश देखना जाते हैं तो मुझे यह भावना है मन में बार-बार आ रही थी और ऐसा लग रहा था कि बस मेरे पास बापू है अभी मेरा कोई कुछ नहीं बिगाड़ सकता यह जो भावना लेके हम वहां थे जब मनीश का जब डॉक्टर ने परमिशन दिया कि अब वापस जा सकता है इंदौर तो उ आज उसने और मेरी भावी जो है मेघा उन दोनों ने जो डिसिजन लिया था उच्पूरत तास से बिल्कुल कि नहीं हम यह काम आप हमें मैं एक दो बार मैंने उनको मना किया था कि मेरी जिंदेगी के लिए तुम अपनी जान क्यों खत्रे में डालते लेकिन उन दोनों का जो डिसिजन था इसकी वज़े से उन दोनों का स्थान जो है वो मेरी नजर में इतना उपर है कि में बया नहीं कर सकती उसको और हमारा मन इतना भर आया था कि उसने केवल अपनी बहन के लिए नहीं किया है, उन्होंने उसने एक परिवार को फिर से मार्क पर लाके खड़ा किया है, तो उसका भी यह जो, मैं उसको एहसान नहीं बोलूँगी, क्योंकि उससे फिर उसको अच्छा नहीं लगेगा, तो उ मुंबई जाने की, तो हम मुंबई आये वापस, और आके भी मैं सबसे पहले फिर पहला हमारी, जैसे मैंने पहले बताया, पहली दौड सुचित दादा के पास, दादा बहुत खुश हुआ हमें देखे, मैं मास वगरा लगा के गई थी, दादा ने मुझे बताया, आपको आपको भीडबाड वाले जगह पे नहीं जाना है, डॉक्टर ने आपको जो जो इंस्ट्रेक्शन दिये हो सब आपको अच्छे से फॉलो करना है, स्ट्रिक्टली फॉलो करना है, तो मैंने दादा को उस वक कहा कि दादा बापू ने मुझे आशरवाद दिया थे जाने से पहले और बिल्कुल मुझे विश्वास था कि मैं पूरी तरह से ठीक हो के आऊँगी, वैसे ही मैं आई हूँ, लेकिन मेरी इच्छा है कि बापू एक बार मेरे भाई के सर पे हात रखे, दादा ने बोला बिल्कुल आपका भाई जब भी मुंबई आए तो मुझे आप फो के पास जाते से ही हम सभी के आँखों में आसू आ गए, मन भर आया और दादा वापू ने उस वक्त मेरे भाई के सर पर हात रखा और उससे बड़ा संतोश मुझे लगता कोई नहीं, और वापू ने मुझे कहा कि अब वो केवल तुमारा सगा भाई नहीं है, अब वो तु अब आपके खुशी के दिन है, हम सब वावु का दर्शन लेके आए, और उसके बाद भी मुझे एक अनुभो यहां बताना जरूरी समझती हूं मैं, कि जब हम ट्रांसफर होकर हम दिल्ली पहुंचे, दिल्ली में भी हम डॉक्टर सौयन के पास फॉलो अप के लिए जाते छे मैंने तो उसे जादा हो चुके थे, अब हमें रियंबर्स्मेंट जो है वो नहीं होता था दवाईयों का, दवाईयां थोड़ी महेंगी पड़ थी, तो क्या करें, क्या न करें, क्योंकि दवाईयां कंटीनियों रखना आवश्र था, तो मैंने वहां से एक बार मैंने दादा को पत्र भेजा, कि दादा जो पैसा हम अपने भविष्य के लिए रखते हैं, मैं हम उसमें से निकाल कर हम अपनी दवाईयों का खर्चा भी कर रहे हैं, तो मुझे कभी-कभी मन में थोड़ा सा गिल्ट फिल होता है, कि जो मेरे बच्चों का भविष्य है, उसका क् पैसा है, मुझे ऐसा लगता थे कि जैसे मैं कुछ दवाईयां बंद तो नहीं कर पाऊंगी, क्योंकि बंद करोंगी, तो अभी तक का मेरे भाई ने, मेरे सद्गूरी ने, जो मेरे लिए किया है, मैं उसे व्यर्थ नहीं जाने देना चाहती, लेकिन इसके साथ मैं चाहती इसका जरूर कुछ न कुछ उपाय निकलेगा, आप अपना विश्वास जारी रखिए, आप वापू पर विश्वास है ना बस सब ठीक हो जाएगा, मुझे भी ये शांती मेली कि बस मेरी बात दादा तक बापू तक पहुच गी, और उसके एक मैने बाद मुझे डॉक्ट आप मंगवाते थे ना बाहर से वो अभी एक कमपनी को पुड़े में पर्मिशन मिल गए यह वोई दमाया बनाने की, तो जो दमाया आपको जिस कीमत में पड़ती थी उससे वन थर्ड प्राइस में आपको वो दमाया पड़ेगी, तो आप खुश है, उनसे मैं समझी नहीं मैं क्या बोलो, आप खुश है, मतलब हाँ, मैंने खुश हूँ, फिर मुझे समझ मैं थोड़ी दिर बाद पता चला कि यह क्या बोल रहे है, और मैं समझ नहीं पाई, जो खर्चा मुझे लग रहा था, मैंने दादा को अभी चिट्थी लिखी है, एक महिना भी नहीं हुआ है, जो दवाई बनाने का लाइसेंस इंडिया में किसी के पास नहीं था, वो अचानक एक कमपनी को मिलता है, और वो दवाईयां फुने में बनना शुरू हो जाती है, यह सच में मुझे लगता है कि चमतकार रहीं, अधिकार ही हैं उनका, कि आपको बस उन तक अपनी बात पहुचाने की जरूरत है, उनसे आप मतलब बात करने की जरूरत है, कभी-कभी तो ऐसा होता है कि मन ही मन में मैं बापो को कुछ बताती हूं, कुछ बात करती हूं, और मुझे लगता है कि बापो तक बात पहुँच गई और उसका इलाज भी निकलाता है, उसका जो हल है व उनकी जो हम पर पड़ी है ऐसा उनके सारे भक्तों पर पड़े सारे दुनिया पर पड़े और सभी सभी को अपने अपने परेशानियों से अपने अपनी समस्याओं से छुटकारा मिले हर्योग श्रीराम अमबद्ने